हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Nagendra's Metamorphosis में आपका फिर से स्वागत करता हूं और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं इंपॉर्टेंट MCQ की सीरीज नंबर टू। ये Lecturer NET सभी जगह काम आ सकता है, तो आप लोग इसे गौर से देखिएगा। इसमें बहुत तरीके से क्वेश्चंस को बुना गया है। अगर आपको ये लगेगा कि आपको ये क्वेश्चन आता है तब भी आप उसे जरूर देखिएगा, क्योंकि उसके अंदर जो मैटर है वो काफी रिसर्च मैटर है। तो आप को ले चलता हूं सीरीज की ओर। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है वो है कि in Shakespeare's Macbeth who was untimely ripped from his mother's womb. तो कौन शेक्सपियर की मैकबेथ में ऐसा करेक्टर है, ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है, जो अपनी माँ की कोख से जो है समय से पहले ही अलग कर दिया गया था या समय से पहले ही उसको पैदा करना पड़ा था। तो बेसिकली इसके चार ऑप्शन है, मैकबेथ, मैकडफ, डंकन, मालकम, आपको दिख रहे हैं यहाँ पर। तो इससे पहले कि हम सही ऑप्शन की ओर जाएं, इस मैकबेथ क्योंकि शेक्सपियर की एक ऐसी ट्रेजेडी है जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेजेडी है, तो मैकबेथ जो है इसके बारे में कुछ डिटेल हम पता करते हैं। तो मैकबेथ आई थी ये ट्रेजेडी सोलह सौ छह में शेक्सपियर की, और इसका जो सोर्स था, सोर्स क्योंकि आप जानते हैं कि शेक्सपियर के जो हिस्टोरिकल प्लेस के सोर्स हैं, अगर खासकर वो हिस्ट्री से ताल्लुक रखता है तो होलिनशेड्स क्रॉनिकल है। तो होलिनशेड क्रॉनिकल, और अगर आपको मैं बताऊं कि होलिनशेड क्रॉनिकल्स का पूरा नाम था होलिनशेड क्रॉनिकल्स ऑफ इंग्लैंड, ये भी आपको पता होना चाहिए, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड एंड आयरलैंड। और मैं आपको ये भी बता दे रहा हूं कि होलिनशेड्स क्रॉनिकल आए थे फिफ्टीन एट्टी सेवन में, और ये शेक्सपियर के हिस्ट्री के प्लेस के सोर्स हैं, और रोमन के आपको पता है प्लूटार्क्स लाइव्स, तो ये भी आप याद रखिएगा। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मैकबेथ के बारे में बता रहा हूं। जैसे जो एक्चुअल मैकबेथ था हिस्ट्री में, वो स्कॉटलैंड में रूल करता था, उसने रूल किया था एक्चुअल मैकबेथ ने, उसने स्कॉटलैंड में रूल किया था। आपका वन जीरो नाइन जीरो से लेके वन जीरो, वन जीरो फोर जीरो से लेके वन जीरो फाइव सेवन तक, ये रियल का मैकबेथ था जिसने इस समय पर रूल किया था स्कॉटलैंड में। और इन्होंने अपने प्रीडेसेसर को किल किया था, अपने पूर्व राजा को, जिस जिनका नाम था डंकन वन।
जिससे इंस्पायर हुआ है पूरा जो ड्रामा है। हालाँकि जैसे इस ड्रामा में दिखाते हैं कि मैकबेथ को चैम्बर में मारा जाता है और कैसल में इसके सॉरी किंग डंकन को मैकबेथ जो है मर्डर करता है अपने कासल में, लेकिन जो एक्चुअल मैकबेथ था उसमें जो कि, किंग डंकन मारा जाता है, डंकन वन जो है वो बैटल फील्ड में मारा जाता है, युद्ध क्षेत्र में। तो थोड़ा सा ड्रामेटिस्ट अपने हिसाब से पूरी इलास्टिसिटी इलास्टिसिटी लेता है, आपको पता है। और ये स्कॉटलैंड के एक युद्ध में मारा गया था जब एल्गिन जीतने की कोशिश हो रही थी एल्गिन के पास। और उसके बाद एक और चीज मैं आपको बताऊँ कि ये जो प्ले था, जब मैकबेथ प्ले आया तो क्योंकि इसमें रेजिसाइड था, रेजिसाइड था, मर्डर ऑफ किंग था, ठीक है, तो ये इस ड्रामा को बैन कर दिया गया था, वाज बैंड। अब किस समय पे बैन हुआ देखिए, जब चार्ल्स वन सिविल वॉर के बाद, आपको पता है इंग्लैंड का फर्स्ट सिविल वॉर था, चार्ल्स वन को जब पकड़ लिया गया और ब्रिटन्स ने फिर इसके खिलाफ एक केस चलाया कोर्ट में और फिर इसको एग्जीक्यूट किया गया, बीहेड कर दिया गया था। तो ये सन था, आपको पता होगा, ये भी आता है एग्जाम में, 1649। तो इस समय भी राजा को मारा गया था, किंग चार्ल्स वन को जब एग्जीक्यूट किया था तो उस दौरान इस मैकबेथ को भी बैन कर दिया गया था कि ये रेजिसाइड को शो करता है, which is not a good thing. दूसरा, इस मैकबेथ के साथ बड़ी इंटरेस्टिंग घटनाएँ हुई हैं कि जब जब जहाँ जहाँ ये प्ले हुआ कुछ न कुछ बैड ओमेन्स देखे गए हैं और कुछ अनलकी घटनाएँ होती गई हैं, यानी कुछ ऐसी संकेत मिले जिससे इसको कई लोगों ने शापित नाटक भी कहना शुरू कर दिया था। तो जहाँ पर भी ये होता था वहाँ पर कुछ ना कुछ हो जाता था, कभी कहीं पर हल्की फुल्की फायर हो गई, कहीं पर फेलिंग ऑफ इक्विपमेंट हो गया, जो इक्विपमेंट आपने ड्रामा के लिए तैयार किए हैं वो कार्य ही नहीं कर रहे हैं, काम ही नहीं कर रहे हैं, ठीक है। कहीं पर कुछ टूट जाना, कहीं पर कुछ गिर जाना और कहीं पर इंस्ट्रूमेंट का नुकसान हो जाना, कहीं पर किसी को चोट लग जाना, ये हमेशा इसकी परफॉर्मेंस से जुड़े रहे। तो इसको अभिशप्त नाटक भी कई लोग कहने लगे थे। और एक सबसे बड़ा इंसिडेंट तो इसमें यह हुआ कि 1849 में जब न्यूयॉर्क में इसको स्टेज किया जा रहा था तो वहाँ पर एक एस्टर प्लेस है, एस्टर प्लेस में इसको जब परफॉर्म किया जा रहा था तो वहाँ पर इसमें पूरे दंगे ही हो गए। इसमें रोल प्ले करने वाले जो की आर्टिस्ट थे दो अलग अलग जगहों पे, उनके जो सपोर्टर थे उनकी किसी बात में कहासुनी हुई और पूरे एस्टर प्लेस को जो है पूरे दंगों का मैदान बना दिया, जिसमें कई लोग मारे और घायल भी हुए थे। तो इतनी सारी घटनाएँ मैकबेथ से रिलेटेड हुई हैं। तो अब बात करते हैं कि इसका सही ऑप्शन क्या है। तो शेक्सपियर के मैकबेथ में आप जानते हैं कि मैकडफ जो है, इसका जो आंसर है वो सही आंसर है मैकडफ। और मैकडफ जो है थेन ऑफ फीफे है, Thane of Fife या फीफे। तो ये मैकडफ है। और आप जानते हैं कि ये डंकन, जब इसमें देखते हैं कि डंकन का एक जनरल है ये भी मैकडफ, और वो बड़ा ऑनरेबल, लॉयल और पूरी तरीके से डंकन को समर्पित है। तो मैकडफ ही वो आदमी भी है जो डंकन की मर्डर बॉडी को जो है डिस्कवर करता है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। He discovers the murdered body of murdered body of Duncan. सबसे पहले डंकन को डिस्कवर करने वाला भी यही है मैकडफ। और मैकबेथ, आपको पता है कि जब लेडी मैकबेथ के साथ इसको मर्डर कर देता है तो उस पहले से ही मैकबेथ एक शक के दायरे में आ जाता है। तो मैकडफ इसके लिए बदला लेने के लिए हमेशा तत्पर रहता है और वो इस आ, अपने एम उद्देश्य की पूर्ति के लिए वो मैलकॉम से मिल जाता है जो डंकन का बेटा होता है, और इस तरीके से दोनों मिलके मैकबेथ को हराते हैं। लेकिन मैकडफ ही इसे क्यों मार पाता है? क्योंकि मैकडफ जो है इसके लिए जो विचेस हैं इन्होंने पहले से ही भविष्यवाणी की होती थी कि मैकबेथ को वही व्यक्ति मारेगा जो बेसिकली नेचुरली बॉर्न नहीं होगा, यानी कि जो नेचुरली जैसे हम पैदा होते हैं उस तरीके से पैदा हुआ होगा प्राकृतिक रूप से, वो नहीं मार पाएगा। तो अब ये बहुत बड़ी दिक्कत थी। तो बेसिकली मैकडफ इसलिए मार पाया उस आ, पूरे भविष्यवाणी के हिसाब से अगर हम देखें तो, क्योंकि मैकडफ को अनटाइमली रेप किया गया था, जिसे हम आजकल सिजेरियन कहते हैं, वो उस तरीके की चीज थी जो उसको मदर की कोख से ऐसे बाहर निकालना पड़ा था। तो इस तरीके से मैकडफ वो आदमी है जो मैकबेथ को मार पाता है या उसको किल कर पाता है। तो ये आपका आंसर हुआ कि was untimely ripped from his mother's womb. अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, और <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि <clears throat> अगर हम देखें, the term poetic justice to designate the idea that the good are rewarded and the evil punished was devised by. ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया हुआ है। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि पोएटिक जस्टिस क्या होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं कि आप जब एक इंडियन फिल्म को देखने जाते हैं कहीं पर, कभी भी कोई इंडियन फिल्म आपने देखी है तो आप देखते हैं कि एक, एक जनरल एक <clears throat> प्लॉट की बात करें तो उसमें देखते हैं कि एक लैंडलॉर्ड है जो गरीबों को सता रहा है, कोई नाइन्टीज के दशक की अगर फिल्म ले लें, और एक पुअर है और फिर ये इस पे बहुत जुल्म करता है और आपके मन में आता है कि ये पुअर को जरूर कुछ रिटेलिएट करना चाहिए। और लास्ट में जब पुअर इसको, इसके पूरे साम्राज्य का एंड करता है और वो अपनी सारी चीजों को प्राप्त करता है तो आप सब लोग ताली बजाते हैं और खुश होते हैं।
अब फर्ज कीजिए कि ये ऐसा नहीं होता। जैसे एक और फिल्म का उदाहरण लेते हैं, एक फिल्म आई थी तेरे नाम, जिसमें एक हीरो थे सलमान खान, और सब लोग ये चाहते जो है, सब लोगों ने ये एक बेसिकली लव स्टोरी थी और सब लोग ये चाहते थे कि इसकी हैप्पी एंडिंग हो, लेकिन लास्ट में क्या हुआ, जिस तरीके से कहानी चल रही थी सब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि there would be a justice to the hero and he will be returned from his insane condition and the uh, girl or the lovers will meet at the end. लेकिन ऐसा नहीं हुआ और वो इंसेन कंडीशन में चला गया और लास्ट तक वही रहा और इस तरीके से पिक्चर का एक या मूवी का एक ट्रेजिक एंड हुआ जो हमारे अंदर कुछ जो है डिससेटिस्फाई सा कर गया। तो बेसिक बात ये होती है कि ह्यूमन बीइंग की कंडीशन होती है कि अच्छा जो व्यक्ति है या अच्छी चीजें हैं वो रिवॉर्ड होनी चाहिए और अगर बुरी चीजें हैं तो वो पनिश्ड होनी चाहिए। तो अगर अच्छे को अच्छा मिलता है और बुरे को बुरा मिलता है तो हम किसी भी इस तरीके की कोई भी लिटरेरी चीज जो होती है, जो भी ऐसी रचना होती है, उसमें इस तरीके की चीज को जहां पर जो है good is rewarded and evil is punished, इसको हम कहते हैं पोएटिक जस्टिस, कि इस वर्क में पूरा पोएटिक जस्टिस हुआ है और जैसा होना चाहिए था वैसा हुआ है। तो ये पोएटिक जस्टिस जो टर्म था, आखिर ये जो फ्रेज था ये किसने कॉइन किया, ये क्वेश्चन बहुत बार आया। तो थॉमस राइमर साहब थे जिन्होंने ये कॉइन किया था फ्रेज। अब मैं आपको बताऊंगा ये फ्रेज कहाँ कॉइन किया गया था। तो थॉमस राइमर इसका सही आंसर है और जो कॉइन किया था इन्होंने, ही कॉइन्ड इट इन, जो इनकी बुक का नाम था वो था the tragedies of the last age considered. The tragedies of the last age considered. और एक किताब आई थी 1678 में और इसमें बताता है कि एक कोई भी लिटरेरी वर्क कैसे इंस्पायर करना चाहिए एक मॉरल बिहेवियर को ऑडियंस के अंदर, जिसमें सच की जीत दिखाएं, ट्रायम्फ ऑफ गुड, एंड किसके ऊपर, इविल के ऊपर, तो इविल पावर्स के ऊपर गुड की ट्रायम्फ दिखाएं। तो ये जो चीज है वो दर्शकों के अंदर मॉरल बेसिकली बिहेवियर को इंस्पायर करेगी, उनके अंदर एक नैतिकता का एक आगाज होगा पर्सनालिटी के अंदर, व्यक्तित्व के अंदर। तो ये थॉमस राइमर साहब ने दिया था और ये जो किताब है और इसका सन है इंपॉर्टेंट है, तो आप ये, ये दूसरा क्वेश्चन था जिसको आप समझें।
अब तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं और तीसरा क्वेश्चन हमारा जो है वो कहता है Virginia Woolf's To the Lighthouse has a tripartite structure and the three parts are named the following except. अब वर्जीनिया वुल्फ के जब हम टू द लाइट हाउस पे आएंगे तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए मैं बता रहा हूं, क्योंकि इसमें ये वर्जीनिया वुल्फ की एक बहुत अच्छी बुक मानी जाती है टू द लाइट हाउस। और वर्जीनिया वुल्फ के बारे में अगर बात करें तो आपको पता है कि वर्जीनिया वुल्फ बेसिकली जिन्होंने सबसे ज्यादा काम किया था स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस पे, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस नॉवल। और अगर आपको याद होगा तो वर्जीनिया वुल्फ को फेमिनिज्म के एक बहुत बड़े डॉक्यूमेंट के लिए माना जाता है, जो फेमिनिस्टिक डॉक्यूमेंट माना जाता है। और वो डॉक्यूमेंट है कि the room of one's own, own, the room, a room of one's own, जो बेसिकली ये बात करती है कि एक किसी भी स्त्री के पास जब उसका अपना स्पेस होना चाहिए जिसमें वो फ्रीली जो है काम कर सके, और जनरली सोसाइटी ये नहीं देती है। इसमें एक बहुत फेमस स्टेटमेंट भी है कि अगर किसी वुमेन को लिखना है, ठीक है, तो उसके पास होना चाहिए पैसा और एक room of one's own. If one any woman want to write freely, तो उसके पास क्या होना चाहिए, या क्रिएट करना चाहती है तो एक होना चाहिए उसके पास मनी एंड दूसरा होना चाहिए a room of one's own. ये वाला स्टेटमेंट इनका बहुत ज्यादा पूछा गया, a room of one's own, ठीक है। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस आप जानते हैं कि मॉडर्न टेक्स्ट जो आवागार्ड मूवमेंट चल रहा था, मॉडर्निटी को दिखाता था, जिसमें सारी इनोवेशन चल रही थी, एक्सपेरिमेंट्स चल रहे थे, उसका एक बहुत बढ़िया उदाहरण है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, क्योंकि इसमें जो है आदमी पहले के नॉवल, ट्रेडिशनल नॉवल में क्या होता था, अगर करेक्टर है और करेक्टर के आसपास सराउंडिंग और उसकी सारी चीजों में, चारों ओर की चीजों पे करेक्टर सिचुएशंस पे ध्यान दिया जाता था। लेकिन स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस पे एक्सपेरिमेंट ये हुआ था, करेक्टर के अंदर चला गया था जो नरेशन था, इनसाइट ऑफ द करेक्टर, तो करेक्टर की इनसाइट को उधाड़ के लाता था और सबकॉन्शियस की जो बातें होती थी उनको करते थे। अब ह्यूमन माइंड एक कॉन्शियस है, एक सबकॉन्शियस, और सबकॉन्शियस जो है वो सबसे पावरफुल माइंड है, आपको पता है, जिसमें सारे इंप्रेशंस होते हैं और जिसकी वजह से आप बहुत सारी चीजें सोच सकते हैं, और जो जागृत अवस्था में नहीं होता इसलिए अचेतन इसको मस्तिष्क कहते हैं। और या फिर जागृत अवस्था में अगर इसकी हरकतें होती हैं तो ऐसे होती हैं कि वो पता ही नहीं चलती।
तो जितना भी आप सोचते हैं, अगर आ, मसलन आप कुछ सोच रहे हैं और सोचते सोचते आप कभी भी कोई कॉमा, फुल स्टॉप या कोलन या सेमी कोलन नहीं लगाते, तो होता क्या है कि जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस का ये जो बहुत ही एक्सपेरिमेंटल नॉवल है, इसमें जैसे एक सोच चल रही है ठीक उसी फ्लो में स्टोरी नरेशन होता है। तो कई बार आप एक फुल स्टॉप ढूँढने के लिए भी तरस जाते हैं और एक एक दो दो या पांच पांच पेज तक फुल स्टॉप नहीं आता या फिर कॉमा नहीं आता, तो इसको समझ पाना अपने आप में टेढ़ी खीर हो जाता है। लेकिन अगर आप इसकी लॉ में बह निकलेंगे और उस स्टेट ऑफ माइंड को समझने लगेंगे तो यू विल एंजॉय दैट। तो एक, एक बहुत एक्सपेरिमेंटल नॉवल था। तो जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक थी, जेम्स जॉयस साहब भी इसे बहुत जबरदस्त तरीके से यूज कर रहे थे। यूलिसस आपको पता है कि 1922 का इतना जबरदस्त वर्क है जेम्स जॉयस साहब का, जो ग्रीक मिथ पे आधारित है और मॉडर्निटी के साथ मिक्सअप किया गया है। तो ये वर्जीनिया वुल्फ ने जो ये वर्क लिखा था टू द लाइट हाउस, इसकी बात करते हैं तो टू द लाइट हाउस जो है 1927 का एक नॉवल है, ठीक है। और नॉवल जो है पूरी तरह सेंटर करता है, इसका पूरा फोकस रहता है रैमजे फैमिलीज पे। रैमजे फैमिली है इसमें, रैमजे फैमिली, और उसके अलावा इनकी जो विजिट है वो विजिट है कहां पर, Isle of Isle of Skye, S K Y E, इसको नाम याद रखिएगा, ये स्कॉटलैंड में है। पूरा नॉवल इस विजिट के एक्सपीरियंस और इन इनके जो है बेसिक फैमिली रिलेशंस पे आधारित है। और ये 1910 से लेके 1920 तक ये जो विजिट होती है, यहाँ 10 सालों का जो अंतर है, तो इसको पूरी तरीके से एक पूरी यात्रा की तरह बताते हैं। तो इसमें जो खास बात है वो आपके नोट करने लायक यह है, जो मैंने स्टूडेंट्स को बताई भी है और जिसको हमने डिटेल में डिस्कस किया ऑनलाइन में अपने स्टूडेंट्स के साथ, तो मैं उसका एक आपको ब्रीफ दे रहा हूं कि ये नॉवल तीन पार्ट में डिवाइडेड है, पार्ट वन और पार्ट टू और पार्ट थ्री। जो पार्ट वन है उसका नाम है द विंडो, और जो पार्ट टू है उसका नाम है टाइम पासेस, और तीसरे पार्ट का नाम है द लाइट हाउस। तो कभी ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जिस नाम से ये टाइटल है नॉवल का वो कौन सा पार्ट है, तो पार्ट थर्ड है फाइनल, द लाइट हाउस। अब अगर हम चार ऑप्शन पे देखें तो विंडो यहाँ पर है, टाइम पासेस भी है, द लाइट हाउस भी है, लेकिन ये कह रहा है कौन सा ऐसा पार्ट है जो वहां पर नहीं है, तो सही आंसर हुआ द स्काई, क्योंकि ये किसी भी तरीके से नॉवल का पार्ट नहीं है। तो ये था हमारा तीसरा क्वेश्चन। अब हम चौथे की ओर चलते हैं और चौथे क्वेश्चन को अगर देखें तो इसमें हम देखते हैं कि काफी अच्छा क्वेश्चन ये भी है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं जिसमें आपको पूरे कॉम्बिनेशन बनाने पड़ते हैं और ये काफी कंफ्यूजिंग होता है अगर आप बहुत श्योर ना हो। तो कीट्स की ला बेल डेम सेंस मर्सी जो है वो दो पोएटिक फॉर्म को कंबाइन करती है। अब वो कौन सी दो पोएटिक फॉर्म है? लिरिक है, ड्रामेटिक मोनोलॉग है, बैलेड है, सोनेट है, इनका कौन सा कॉम्बिनेशन है? तो पहले ला बेल डेम सेंस मर्सी की बात करते हैं कि ये जो पोएम है बेसिकली एक चीज तो आप सब जानते हैं कि ये बेसिकली ऐसी पोएम है जिसका ENGLISH में अगर मीनिंग है तो इसका ENGLISH मीनिंग होता है द लेडी विदाउट मर्सी। ये इसका ENGLISH प्रोनाउंस ENGLISH मीनिंग है, ठीक है। और ये ENGLISH क्लासिक पोएम समझी जाती है और कीट के जो स्टीरियोटिपिकल वर्क हैं, स्टीरियोटाइप वर्क है, उसका एक अच्छा खासा उदाहरण है, ठीक है। तो इसका सिंपल स्ट्रक्चर है, फिर भी ये जो है बड़ा कॉम्प्लेक्स लगता है, ठीक है। और इसमें कितने हैं? इसमें हैं आपके ट्वेल्व स्टेंजाज हैं, इसकी बेसिक बात करें। और हर एक स्टेंजा एक क्वार्ट्रेन है, यानी फोर लाइंस ईच। तो इस तरीके से 48 हो गए स्टेंजा ना, 48 लाइंस हो गई। और इसमें जो राइम स्कीम है वो सिंपल राइम स्कीम है, वो है ए बी सी बी। और इसमें एक स्टोरी भी चलती है पूरी तरीके से जो नरेट हो रही है, और एक पोयम भी चलती है इस तरीके से, तो पैरेलल दोनों चीजें चलती हैं। तो <clears throat> अगर हम बात करें तो हमें साफ तौर पे ये जब गौर से देखें जिस तरीके से नरेशन है <clears throat> तो फोक लोर टाइप का पूरा एक नरेशन लगता है, जिसमें हम हमको पूरा पूरा एक बैलेट का ये झलक मिलती है। लेकिन जब हम बैलेट की बात करें तो उसके अलावा हमें एक झलक और मिलने लगती है इसकी, और वो जो है ड्रामेटिक मोनोलॉग। ये ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है? बैलेट तो आप सब जानते हैं कि जब नरेशन होता है फोकलोर पे आधारित चीजें होती हैं और इसमें स्टोरी को नरेट किया जाता है। जैसे कि बैलेट बहुत सारी आपकी हैं, बैलेड ऑफ जॉन गिल्पिन है, और बैलेट दो तरीके की होती हैं, एक ballad of growth and ballad of art, ये बैलेड्स में आप जानते हैं। और बैलेड में दोनों तरीके की, एक बैलेड ऑफ ग्रोथ जो होती है वो जो आ, आपको पता है कि आ, लोगों के द्वारा जनरेशन टू जनरेशन जो कहानियां ट्रांसफर हुई है और जिनको कभी डॉक्यूमेंट नहीं किया गया, ये सबसे ओरिजिनल होती हैं। और बैलेड ऑफ आर्ट जो होती हैं, बैलेड ऑफ आर्ट का कहा जाता है कि वो बैलेड्स हैं जिनको हमने किसी राइटर ने कॉन्शियसली लिखा है और वो चाहता है कि एक बैलेड की फॉर्म में लिखी जाए कोई स्टोरी, उसको पोएट्री में ढाल दे या किसी भी तरीके से ढाल दे। तो जो पहले से मौजूद हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही हैं, जैसे हमारे उत्तराखंड में भी फोक फॉर्म होती है, कई फोक फॉर्म ऐसी हैं जो <clears throat> अभी तक डॉक्यूमेंटेड नहीं है और पीढ़ी दर पीढ़ी उसको एक दूसरे के साथ रख के ही सीखा जाता है, वो बैलेड ऑफ ग्रोथ है। और आर्ट है जिसको राइटर कॉन्शियसली लिखता है, अगर वो डॉक्यूमेंट होने लगी है और राइटर कुछ लिखता है उसे अपने नाम से, कुछ उसमें क्रिएशन करके कहानियों में, तो वो है बैलेड ऑफ आर्ट। खैर उसके बाद हम ड्रामेटिक मोनोलॉग में चलते हैं। ड्रामेटिक मोनोलॉग आपको पता है कि ब्राउनिंग इनके एक्सपर्ट माने जाते हैं, रॉबर्ट ब्राउनिंग जो विक्टोरियन एज के बहुत ही, टेनिसन और ब्राउनिंग जो बड़े रिप्रेजेंटेटिव पोएट हैं। तो ड्रामेटिक मोनोलॉग में आपको पता है कि कंडीशन ये होती है कि कोई आदमी स्टोरी सुना रहा हो, स्टोरी नरेशन हो, वो किसी को सुना रहा हो, समबडी इज लिसनर, कोई लिसनर भी होना चाहिए, और जिसको सुना रहा है उसकी हमें प्रेजेंस फील होती है, प्रेजेंस फील होती है। कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो ड्रामेटिक मोनोलॉग को डिफाइन करते हैं, इसलिए बता रहा हूँ। और दूसरा, ये जो व्यक्ति है क्वेश्चन बहुत कम करता है, इसकी प्रेजेंस हमें फील होती है और इस तरीके से स्टोरी नरेशन चलता है और इसमें दो लोग होते हैं वहां पर, एक की आभास हमें होता है। तो ठीक है, तो ड्रामेटिक मोनोलॉग, तो इस तरीके की दोनों चीजें हमें इसमें मिलती हैं। तो बड़ी कॉम्प्लेक्स सी पोएम लगती है अगर गौर से देखें, जो काफी सिंपल सी दिखती है, लेकिन तो इसमें लेयर्ड है, लेयर्ड पोएम है, तो दोनों चीजें इसमें कही जा सकती हैं। नंबर एक है कि ये ड्रामेटिक मोनोलॉग है और नंबर तीन जो है दूसरा है बैलेड। तो हम इसमें जो कॉम्बिनेशन लगाएंगे, ठीक है, तो वो कॉम्बिनेशन बेस्ट इसमें होगा आपका second dramatic monologue and ballad, तो कॉम्बिनेशन आएगा सेकंड एंड थर्ड, तो ये वाला कॉम्बिनेशन करेक्ट होगा। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, और नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन। पांचवें क्वेश्चन की बात करें तो पांचवा क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा है इन चारों में राइटर जो अपनी जो है शैली की जो इतनी फेमस रचना है एडोनाइस, एडोनाइस के लिए उस पे पूरी तरह इंस्पायर करने के लिए एडोनाइस जो उसने लिखी है वो जिस राइटर से इंस्पायर हुआ या उसके लिए उत्तरदायी है, वो इज रिस्पॉन्सिबल। तो कौन से ऐसा राइटर है जिससे इंस्पायर था शैली बहुत बढ़िया तरीके से? तो ये काफी अच्छा क्वेश्चन है और इसमें कुछ बढ़िया चीजें आपको बताऊंगा। देखिए, शैली का जो एक डीप इंटरेस्ट था, आपको पता है कि शैली बेसिकली अगर आपको मालूम हो या आपको पता है कि शैली बेसिकली क्या था, शैली का डीप इंटरेस्ट था Greek, deep interest in Greek studies. वैसे आपको पता है कि शैली एक बहुत ही रिवॉल्यूशनरी पोएट था और ode to the west wind इनका बहुत जबरदस्त वर्क है, आपने देखा है और पढ़ा है। और if winter comes and spring is not far behind, ये जो लाइन है लास्ट की, और कई लाइन पूछी जाती है, ठीक है। तो एक और लाइन है मुझे याद आ रही है, I fall upon the horns of life and I bleed, ठीक है, इस तरीके की कुछ बड़ी फेमस लाइन है। तो इनका ग्रीक स्टडी में बहुत इंटरेस्ट था, ठीक है, और ग्रीक फिलोसोफर से ये बड़े ज्यादा प्रभावित थे। तो क्या होता है कि ये जो है सारे ग्रीक ऑथर्स को पढ़ते हैं और उनमें से जो सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं वो है प्लेटो। तो प्लेटो के सारे वर्क इन्होंने पढ़े हैं और उसमें से कुछ ट्रांसलेट भी किए हैं। तो कहते हैं कि ग्रीक जब प्लेटो से प्रभावित थे तो प्लेटो से प्रभावित होना और उनका इन्फ्लुएंस होना इनके लिए कहा जाता है प्लेटोनिज्म। तो एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपको बताता हूं कि who is called most Platonist of all the romantic अगर आए, ठीक है, तो Shelley, Shelley is called most Platonist. ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आ सकता है, मोस्ट प्लेटोनिस्ट, ठीक है, ऑफ ऑल द रोमांटिक्स। तो जितने भी रोमांटिक्स हुए हैं, चाहे वो सीनियर रोमांटिक हो या जूनियर रोमांटिक हो, तो इन सब में शैली को ही मोस्ट प्लेटोनिस्ट माना गया है, यानी सबसे ज्यादा एक ग्रीक से प्रभावित था। हालांकि कीट भी था हेलेनिज्म में, लेकिन जो है ग्रीस में खास व्यक्ति प्लेटो, प्लेटो से प्रभावित होने पे प्लेटोनिस्ट आता है, तो ये प्लेटोनिस्ट शैली के लिए ही यूज किया जाता है, ठीक है। इन्होंने न सिर्फ प्लेटो को एक्सटेंसिवली पढ़ा था बल्कि इनको ट्रांसलेट भी किया था, और इन्होंने जो प्लेटो के वर्क ट्रांसलेट किए थे वो छोटे मोटे वर्क नहीं थे, वो काफी फेमस वर्क हैं प्लेटो के, जैसे इयॉन है, ठीक है, और आपका सिंपोजियम है, सिंपोजियम इसको ट्रांसलेट किया हुआ है शैली ने, और खासकर रिपब्लिक के भी दो पार्ट इन्होंने ट्रांसलेट किए हैं, रिपब्लिक के सेकंड और थर्ड पार्ट। और बेसिकली उस समय की जितनी भी ग्रीक कस्टम्स थी, यहाँ तक कि होमोसेक्सुअलिटी पर भी इन्होंने पूरी अपना डिस्क्रिप्शन दिया है इन चीजों के बारे में, ग्रीस के बारे में और ट्रांसलेशंस में। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है शैली की, जो एक ऐसा पहलू है जिसके बारे में थोड़ा कम पता है लोगों को। और शैली का जो ये एडोनिस पोएम है, ठीक है, उसमें हमें पूरी तरीके से प्लेटोनिज्म, जो प्लेटो के कंसेप्ट थे और जिस तरीके से प्लेटो लेता था साहित्य और रिलीजन और Literature को, उसका बहुत ज्यादा असर दिखता है। तो इसलिए हम कहते हैं जो कंपोजिशन था एडोनिस, एडोनाइस का, उसमें किस फिलोसोफर का जो है कंपोजिशन का इन्फ्लुएंस दिखता है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्लेटो। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Feste is a clown in, Feste किस वर्क में क्लाउन है, यानी किस वर्क में एक हंसाने वाला कैरेक्टर है या जोकर है, या जो एलिजाबेथन एज में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एक एस्पेक्ट था कॉमेडी का जिसमें एक क्लाउन होना बहुत जरूरी था। आप भूल नहीं सकते हैं फॉलस्टॉफ को। फॉलस्टॉफ इतना फेमस क्लाउन है, हालांकि वो नाइट भी है लेकिन उसका कोई काम नहीं है। वैसे ही फीस्टे किसमें, इन चार में से किसमें क्लाउन है, तो चलते हैं इसके बारे में, और इसमें बहुत अच्छे क्वेश्चन निकलने वाले हैं। तो देखिए, आप ये जानते हैं ट्वेल्थ नाइट का एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपको बताता हूं कि ट्वेल्थ नाइट जो टाइटल है, ये टाइटल बेसिकली जो क्रिसमस का सेलिब्रेशन होता है उसकी जो लास्ट रात्रि होती है, बारहवां दिन होता है, ठीक है, ट्वेल्थ डे, इसको सेलिब्रेशन का लास्ट दिन मानते हैं। तो जो लास्ट की बारहवें दिन की रात है वो ट्वेल्थ नाइट है। और इसमें एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आप बताता हूं इसको, ये ट्वेल्थ नाइट जो क्रिसमस सीजन की होती है, इसको ईव ऑफ एपिफेनी भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन कभी आ गया तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए याद रखिएगा, जो बारहवीं रात होती है उसको ईव ऑफ एपिफेनी भी कहा जाता है। This is very important question. तो ये पूरा पार्टी टाइम होता है क्रिसमस सीजन के लिए, उस समय ही ये लिखी गई थी ट्वेल्थ नाइट, उसको सेलिब्रेट करने के लिए। तो ट्वेल्थ नाइट में बेसिकली एक भाई और बहन जो है सेबेस्टियन और वायला के एक शिपरैक में बिछड़ जाने की कहानी है। फिर आपको पता है लव ट्रायंगल है, ये सब आप जानते हैं, आपने कई बार पढ़ी है। और जो उसमें ओलिविया है जिसके लिए ड्यूक अपने प्यार का इजहार करता रहता है और वायला को एक दूत का काम, मैसेंजर का काम सौंपता है ज्यादातर। तो उसके जो सर्वेंट हैं उसमें बेसिकली दो लोग उसके अंडर काम करते हैं, एक तो ये क्लाउन है फीस्ट और दूसरा मॉलवोलियो। लेकिन दोनों का जो है नेचर वाइज दोनों एक दूसरे के लिए डायमेट्रिकली अपोजिट हैं। फीस्टे जहां हंसाता है और वो ऑब्जर्वर है, कमेंट्रेटर है और रिडिकुलनेस को दिखाता है, रिडिक्यूल करता है और हंसाता है अपनी हरकतों से भी और लोगों को भी रिडिक्यूल करता है। मॉलवोलियो बड़ा श्रूड माइंड है और वो दिखने का बहुत सिंपल करेक्टर है, लेकिन वो बहुत ज्यादा कंस्पिरेसी रचने वाला दिमाग भी है।
अब मैं ये तो आंसर बहुत क्लियर हो गया कि ट्वेल्थ नाइट का है ये तो, लेकिन इसमें से कुछ बड़े अच्छे क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ। खासकर एक क्वेश्चन पे मैं जरूर जाऊंगा कि जो मॉलवोलियो है इस पे एक स्पेशल क्वेश्चन आ जाता है कि मॉलवोलियो कौन सा ऐसा करेक्टर है, ठीक है, जिसपे शेक्सपियर, जो प्यूरिटन करेक्टर है शेक्सपियर का, और जिसपे शेक्सपियर एक तरीके से सटायर करता है ट्वेल्थ नाइट पे। अब ये क्वेश्चन है तो इसका क्या मतलब हुआ, ठीक है, तो इसका मतलब बहुत गहरा है। देखिए प्यूरिटन एज में जो रिचर्ड क्रॉशो नाम का एक राइटर है जिसके बारे में आपने सुना होगा, पोएट भी है, ठीक है, तो रिचर्ड क्रॉशो बेसिकली एक प्यूरिटन थे और वो प्यूरिटन के सपोर्ट में बहुत बोलते थे, ठीक है, और वो हमेशा पब्लिकली बहुत बार शेक्सपियर की बुराई कर चुके थे और क्लोजिंग ऑफ थिएटर के बड़े हिमायती थे। वो चाहते थे कि थिएटर बंद हो जाए क्योंकि नॉनसेंस चीज है और ड्रामा और थिएटर के जरिए खाली लोगों का ब्रेन वॉश हो रहा है, और शेक्सपियर उसके नाटकों के बारे में खुल के इन्होंने हल्ला बोला था। प्यूरिटन्स हमेशा यही चाहते थे, तभी आप जानते हैं कि प्यूरिटन एज में क्लोजिंग ऑफ थिएटर हो चुका था, ठीक है, और वो तो वो उनका बस चलते तो कभी थिएटर खुलते भी नहीं प्यूरिटन्स का। लेकिन इन सब चीजों से शेक्सपियर के मन में काफी वो रहता था, घबराया सा रहता था शेक्सपियर हमेशा प्यूरिटन्स के हमले को। और रिचर्ड क्रॉशा से तो उनकी खासकर एक बहुत ज्यादा जिसे कहते हैं कि छत्तीस का आंकड़ा था। अब वो भी मौका ढूंढते थे कि कैसे इनको, इनके लिए एक रिवेंज की फीलिंग थी मन ही मन में कि ये लोग ड्रामा को बहुत बदनाम करते हैं। तो शेक्सपियर ने एक ऐसा करेक्टर रचा जो दिखने में सिंपल था, मॉलवोलियो, लेकिन वो प्यूरिटन्स पे सटायर था क्योंकि करेक्टर पूरी तरीके से जॉय किलिंग करेक्टर है। लोगों का अगर किसी का को पूरा हंसी खुशी को देख नहीं पाता है जो, और जो उसको बर्बाद करने पर तुलता है वो है मॉलवोलियो। तो एक जॉय किलिंग, तो शेक्सपियर ये दिखाना चाहता है प्यूरिटन्स दूसरों की खुशी नहीं देख पाते और जॉय किलिंग करेक्टर होते हैं। दूसरा ये एक करेक्टर जो हिपोक्राइट है, जो कहता कुछ और है और करता कुछ और है। तो प्यूरिटन्स की ये दो खास बातें शेक्सपियर इसके जरिए रखते हैं और सटायर करते हैं। तो ये अगर क्वेश्चन आया कि मॉलवोलियो पे, तो वो किस पे सटायर करते हैं, तो प्यूरिटन्स पे सटायर है, और वो करेक्टर जिसके जरिए करते हैं वो मॉलवोलियो है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रिचर्ड क्रॉशो इसके सूत्रधार हैं जिसकी वजह से ये सब चीजें आती हैं सामने। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। अगला क्वेश्चन है सातवां, who among the following modern writer is associated with the quote only connect. तो इसके बारे में अगर हम जाएं तो ये कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो बेसिकली क्या है कि जो स्टोरी की एंट्री होती है किसी भी नॉवल में, उसमें अगर कोई राइटर एपिग्राफ यूज करता है, जो शुरू में लिखी गई चीजें हैं या फ्रेजेस हैं, सेंटेंसेस हैं, जहां से स्टोरी में एंटर होते हैं हम, तो ये एक स्टोरी को बड़ा बूस्टअप करने वाला होता है, ठीक है। तो ये स्टोरी का इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बताते हैं एपिग्राफ, और आपको पता है कि कितनी महान वर्क के एपिग्राफ आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जब ये इंपॉर्टेंट बताते हैं तो स्टोरी के एस्पेक्ट का हमें थोड़ा अंदाजा होने लगता है और हम एक सर्टेन टाइप से स्टोरी को सोच सकते हैं एक राइट डायरेक्शन में। तो ओनली कनेक्ट भी एक एपिग्राफ है जो स्टोरी के शुरू में आता है, और ये एपिग्राफ, इसलिए आपका एक क्वेश्चन ये बना कि एपिग्राफ है, और ये जो पाया गया है ये एपिग्राफ, ये ई एम फोस्टर की नॉवल में मिलता है। और ई एम फोस्टर एक बहुत बड़ा नाम है जिनको आपको पता है कि पैसेज टू इंडिया और पैसेज टू इंडिया, इसका सन आप जरूर याद रखिएगा, ये आता है, ठीक है, ये है आपके लिए 1924 में आया था। और जहाँ कोलोनाइजेशन और उसके इम्पैक्ट और जो इनर स्ट्रगल है वहाँ के लोगों, नेटिव और कोलोनाइज्ड लोगों, कोलोनाइज्ड लोग और जो कोलोनाइजर्स हैं उनके बीच का सब दिखाया है कि वो गैप नहीं जा सकता। और इनकी एक बहुत फेमस नॉवल है हावर्ड्स एंड। हावर्ड एंड जो है उस बुक में ये ओनली कनेक्ट फ्रेज को एज एन एपिग्राफ यूज किया जाता है, और ये फ्रेज पूरी नॉवल से ही एक कोटेशन है, जो नॉवल है नॉवल से ही कोट किया जाता है, ठीक है। और इसका जो हम कह सकते हैं गाइडिंग प्रिंसिपल है, इसका मेन करेक्टर है, तो इसकी मेन करेक्टर है मार्गरेट विलकॉक्स। विलकॉक्स फैमिली पे आधारित ये पूरा नॉवल है, विलकॉक्स। तो मार्गरेट विलकॉक्स जो है वो एक बेसिकली फिलेंथ्रोपिस्ट कैरेक्टर है जो लोगों को अच्छा मानती है और जो है ह्यूमैनिटी से प्यार करती है। तो वो कहती है कि मैं हमेशा, उसके कैरेक्टर ये दर्शाता है कि वो हमेशा लोगों के साथ जो है अच्छे कम्युनिकेशन को चाहती है, बहुत अच्छे कन्वर्सेशन चाहती है और हर किसी लोग के साथ जो है अपने रिलेशन बनाना चाहती है जिससे कि लोग उससे जुड़ें और उससे जो है फ्रेंडलीनेस हो और चारों तरफ एक हंसी खुशी का माहौल हो, ठीक है। तो कहती है कि जो इसमें दिखाता है कि लेकिन इन सब चीजों में कुछ सुपरफिशियल बैरियर्स आ जाते हैं। अब वो बैरियर्स क्या हैं, देखिए ना चाहते हुए भी ये बैरियर्स हैं सोसाइटी के अंदर जो ट्रूली कम्युनिकेट करने में या कनेक्ट करने में जो है बैरियर्स हैं। तो जैसे बैरियर है क्लास और जेंडर का, वर्ग का, लिंग आधारित भेदभावों का, ठीक है। और तो कहती है कि वो उसका पूरा जो कम्युनिकेशन है इस नॉवल में कि जो इन सब बैरियर से ऊपर जो सबसे चीज है बढ़िया कि हमें सोसाइटी में सिर्फ एक चीज को कंसीडर करना है, दैट इज ओनली कनेक्ट। तो हमें सिर्फ कनेक्शन चाहिए लोगों से, हमें सिर्फ लोगों के से रिलेट होना है और लोगों को समझना है। तो this is what by only connects, और ये एपिग्राफ है जो हावर्ड्स एंड में यूज किया गया है। आगे बढ़ते हैं।
अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर एट में। तो क्वेश्चन नंबर एट में अगर जाएँ और इसको पढ़ के देखें तो हम देखते हैं story of my experiments with truth. Mahatma Gandhi आपके जो है कोर्स में है, तो उनके ये जो खास किताब है ये उनके कितने सालों के नैरेटिव को आपके सामने लेके आती है, यानी इस किताब के अंदर जितना भी वर्णन है वो कितने सालों की कहानी है। तो इसमें अगर आप देखें तो story of my experiment with truth जो है इनका अच्छा खासा प्रोज वर्क है, ये ऑटोबायोग्राफी है, ऑटोबायोग्राफी गांधी जी की, ठीक है। और ये जो कवर करती हैं ये इनके चाइल्डहुड से लेके 1921 तक का पूरा टाइम कवर करती हैं, ठीक है। और ये दूसरी इसमें चीज बताता हूं कि वीकली इंस्टॉलमेंट में लिखी गई थी, हफ्ते हफ्ते में इसमें किश्त चलती थी। पहले से किश्तें आती थी जो अच्छे पीरियोडिकल्स या फिर अच्छी पत्रिकाओं में, कभी-कभी अखबारों में भी आती थी। और उनका जो बेसिकली ये चलता था तो ये किश्त पूरे हफ्ते में भर में आती थी, वीकली इंस्टॉलमेंट। और वीकली इंस्टॉलमेंट में जब ये आती थी तो ये किस जर्नल में छपी थी, तो जो जर्नल था वो जर्नल का नाम जरूर आएगा, वो है नवजीवन। तो नवजीवन जर्नल है जिसमें छपा था, याद रखिएगा। और इसमें वीकली इंस्टॉलमेंट में 1925 से 1929 तक इसमें पब्लिश हुई नवजीवन में। और ये जर्नल किसका था? ये जर्नल भी खुद गांधी जी का जर्नल था। तो ये, और इसका English ट्रांसलेशन भी इंस्टॉलमेंट में आया था, और जिस जर्नल में वो आया था वो भी लिख लीजिए, English ट्रांसलेशन। वो जो जर्नल था वो था यंग इंडिया। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर, और जब हम नाइन क्वेश्चन में चलते हैं तो हम देखते हैं कि ये, ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये है what would help a reader recognise Keats To Autumn as a poem from the romantic period. तो आप जानते हैं कि टू ऑटम बेसिकली एक बहुत ही अच्छी पोएम कीट्स की जो बहुत फेमस पोएम्स में आती है। और इस पोएम की अगर हम बात, बात करें टू ऑटम, तो ये जो ज्यादातर ओड जो है, ode to autumn, ode to nightingale, ये सारी पोएम जो है उस कलेक्शन में आती हैं या उस दौर पे आती हैं जिनको हम 1819 ओड्स कहते हैं। तो ये ज्यादातर इनमें आपको बहुत सन याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये ज्यादातर सब 1819 की जो है फेमस ग्रुप ऑफ पोएम्स हैं। तो इस पोएम के स्ट्रक्चर की बात करें तो it has three eleven line stanza, ठीक है, थ्री स्टेंजाज हैं।
और 11 लाइन ईच है, तो टोटल 33 हो गए, ठीक है, 33 लाइंस। और ये बेसिकली डिस्क्राइब करती हैं सीजन्स का प्रोग्रेशन, सीजन का आगे बढ़ना, सीजन्स ऋतुएं किस तरीके से आगे बढ़ती हैं। और खासकर जिस टाइम से स्टार्ट होती हैं वो है जब क्रॉप या फसल पक रही होती है, मैच्योरेशन ऑफ क्रॉप कहते हैं, यहां से स्टार्ट होती है कि मैच्योरेशन ऑफ क्रॉप से लेके जो दौर चलता है पूरा हार्वेस्टिंग तब तक, जब हार्वेस्ट होती है, फसल कटती है, ठीक है, पहले इस दौर की बात होती है। एंड फिर लास्ट डेज ऑफ ऑटम, फिर पतझड़ की वो लास्ट दिन जब विंटर अप्रोच कर रहा है, व्हेन विंटर इज अप्रोचिंग। तो अगर आप एक तरीके से देखिए पूरी यात्रा है बहुत बढ़िया तरीके से ऑटम तक, ऑटम पूरा ऋतु से होते हुए जाने की। और इमेजरी इतनी रिच है इसकी, इतनी ज्यादा इमेजेस हैं, इतना रिच इमेजेस है, पूरा पर्सोनिफिकेशन है ऑटम का। और ऑटम के जितने सीन्स हो सकते हैं, साइट्स हो सकती हैं, साउंड हो सकती हैं, क्योंकि अब आप तो जानते ही हैं कि सेंसुअस पोइट था, पांचों सेंस को अपील करने वाली पोएम थी, और जब लिखते थे तो बिल्कुल एक समा बांध देते थे अपनी सेंसुअसनेस से। Touch, taste, hearing, sight seeing, smell सबका आपको मिलेगा। स्मेल से याद आया कि स्मेल जो सेंस है उसे ओल्फैक्टरी सेंसेस, ओल्फैक्टरी कहते हैं, ओल्फैक्टरी। जैसे ऑडियो कहते हैं देखने को, विजुअल कहते हैं सुनने को, तो ओल्फैक्टरी सेंसेस जो है या ओल्फैक्टरी इसके लिए यूज किया जाता है वर्ड स्मेल के लिए। तो जैसे बड़े अच्छे अच्छे इसमें कुछ सीन्स का बताता हूँ मैं आपको, ये आज आ भी जाते हैं फ्रेजेस किस पोएम में यूज है। जैसे soft lifted by the winnowing wind, soft lifted by the winnowing wind, कुछ इमेजेस दिखा रहा हूं मैं आपको। और जैसे drowsed by the fume of poppies, drowsed by the fume of poppies, यही करामात है पीस जो है कीट्स की। देखिए जैसे ही हम बोलते हैं वैसे ही वो सेंस लेवल पे फील होने लगता है, ठीक है। मैच्योरिंग सन, मैच्योरिंग सन, ऐसे ही seasons of mist, ये इतना जबरदस्त ये फ्रेज लगता है मुझे। आप आराम से इसको किसी बहुत बढ़िया तरीके से किसी हिल स्टेशन के रेस्टोरेंट का नाम भी दे सकते हैं जो काफी इफेक्टिव होगा, ठीक है, सीजन्स ऑफ मिस्ट। तो ये सारी इमेजेस जो हैं वो बहुत ज्यादा एक के बाद एक जैसे जैसे प्रोग्रेशन में ये सीजन चलते हैं वैसे वैसे प्रोग्रेशन में सीक्वेंस में ये इमेजेस चलती हैं, ठीक है, लॉजिकल सीक्वेंस है। तो अगर हम इन चारों ऑप्शन पे जाएं तो इसमें जो बेस्ट यूज होगा वो होगा it's logical succession of images. Image को जो लॉजिकली इतने बढ़िया और शानदार तरीके से ये आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, और इमेजेस का जो लॉजिकल सक्सेशन है ये सबसे बढ़िया रोमांटिक पीरियड को जस्टिफाई भी करेगा। कपलेट्स के बारे में हम कुछ जो है रोमांटिक पीरियड्स के लिए कोई स्पेकुलरिटी नहीं डिसाइड करते, ठीक है, और केवल नेचुरल इमेजरी के बारे में ही रोमांटिक पीरियड नहीं है, इट्स ऑल अबाउट इमेजिनेशन। वो कैसी भी टाइप की इमेजिनेशन हो सकती है, ठीक है, रोमांटिसिज्म मीन इमेजिनेशन। और it's use of iambic pentameter, ये भी बिल्कुल कोई ऐसा डिसाइडेड टर्म नहीं है जो रोमांटिसिज्म को खासकर कीट्स की पोएम पे डिसाइड करेगा। तो बेस्ट जो ऑप्शन बनता है इसका it's logical succession of images. ऐसे क्वेश्चन ज्यादातर कंफ्यूज कर देते हैं, इसलिए मैं इस क्वेश्चन को आपके सामने लेके आया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following lines of T.S. Eliot is used by Anita Desai as the epigraph for her novel Baumgartner's Bombay? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को अगर हम गौर से देखें और इंटरप्रेट करने की कोशिश करें तो जितने भी चार ऑप्शन आपको मिले हैं, एक वेस्टलैंड से, एक ईस्ट कोकर से है, एक बर्न्ट नॉर्टन से है, एक love songs of J Alfred Prufrock से है। तो पहले मैं बात करूं बॉमगार्टनर्स बॉम्बे, इसको मैं बीबी लिख दे रहा हूं। ये जो नॉवल आया था बॉमगार्टनर्स बॉम्बे, ठीक है, ये 1988 का नॉवल है, 1988, अनीता देसाई का। और इसका एपिग्राफ जिसकी हमने बात की थी कि ओपनिंग लाइन, ठीक है, एपिग्राफ जो है वो बेसिकली टी एस इलियट के ईस्ट कोकर से लिया गया है, यानी कि इसका सेकंड ऑप्शन सही है। तो ये ईस्ट कोकर से जो लिया गया है उस वो स्टार्ट ऐसे होता है, in my beginning is my end. तो इसको भी याद कीजिएगा, ये ईस्ट कोकर से लिया गया है और ये लाइन से बॉमगार्टनर्स बॉम्बे जो है नॉवल वो स्टार्ट होती है इस लाइन से, ये एपिग्राफ है, ठीक है। और ये पूरा एपिग्राफ मैंने कहा था वो कनेक्ट होता है नॉवल से, इसीलिए उसको दिया जाता है। तो बॉमगार्टनर कौन था? बॉमगार्टनर एक जर्मन ज्यू था, जर्मन ज्यू। वो बॉम्बे में सेटल हुआ, सेटल्ड इन बॉम्बे।
और इस तरीके से ये पूरी कहानी चलती है लाइफ में, जिस तरीके से वो जिया, फिर उसकी डेथ उसको जो है बर्लिन, वो बर्लिन जाता है, वहां से फिर कैलकटा आता है, ठीक है। और पूरी तरीके से कहानी जो है देश विदेश में घूमते हुए फिर इंडिया के भीतर फिर से जो है एक पूरा नरेशन होता है। तो ये बहुत ही स्ट्रक्चरली बड़ी परंपरागत टाइप की कहानी, conventional, structurally convention, conventional novel. तो इसमें ये जो एपिग्राफ है इसको आप ध्यान रखिएगा कि ये आता है। मैं इसकी कहानी की डिटेलिंग पे नहीं जाऊंगा क्योंकि वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, कहानी आप लोग पढ़ सकते हैं। बस बेसिक बात यही याद रखिए कि ये एपिग्राफ जो है ईस्ट कोकर से लिया गया है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये 1988 का नॉवल था और इसमें जर्मन ज्यू जो है बॉमगार्टनर, ये इसमें बेसिक करेक्टर है। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, which pair of plays belong to the early career of Harold Pinter. चार आपके ऑप्शन है, the caretaker, one for the road, celebration, the room, और एक कॉम्बिनेशन दिए आपको वन टू थ्री फोर। फिर से एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। तो आप सब लोग जानते हैं कि एब्सर्ड प्ले राइट में हैरोल्ड पिंटर का नाम लिया जाता है, जो कि सैमुअल बेकेट्स के फॉलोअर ही माने जाते हैं एक तरीके से, उनके समकक्षी। और इनके एक से एक प्ले हैं जिसमें बढ़िया बढ़िया तो आपके सामने ही लिखे हैं, केयर टेकर, द रूम, ठीक है, बर्थडे पार्टी आपको पता है, द डम वेटर। और अब इन एक खासियत है इनके प्ले की कि ये एब्सर्ड होने के साथ साथ बहुत ही आपको आ, एक एक्सपेरिमेंटल प्ले लगते हैं हर जगह, और इनको समझना भी इतना आसान नहीं होता, ठीक है। वो तो एब्सर्ड की अपनी ही फितरत है। हैरोल्ड पिंटर को वैसे नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है, इसमें पूरा डायरेक्टर भी रहे हैं, एक्टर भी रहे हैं, और ब्रिटिश ड्रामेटिस्ट हैं मोस्ट इन्फ्लुएंशियल। और करीब इनके बेस्ट नोन प्ले जो हैं, एक तो आ गया बर्थडे पार्टी, जरूर आप, मैं यहाँ पर बता भी दे रहा हूँ कि बर्थडे पार्टी का समरी कर लीजिएगा 1957, और होम कमिंग इनका है, द होम कमिंग, ये 1964 में आया था। और बिट्रेयल भी इनका फेमस है, बिट्रेयल, बिट्रेयल आया था 1978 में। और इन सब की पे जो है बाद में फिल्में भी बनी है, स्क्रीन राइटिंग भी की है। और अर्ली प्लेज में आते हैं द रूम, ये जो आपके सामने दिख रहा है ये आया था 1957 में। और केयर टेकर जो है ये आता है नाइनटीन सिक्सटीज में, और वन फॉर द रोड 1984 में लिखा गया, और सेलिब्रेशन जो है 2000 में लिखा गया। तो देखिए सबसे लास्ट का इसमें जो सेलिब्रेशन है इस सीरीज में, तो जब इसका राइट कॉम्बिनेशन देखते हैं तो हमें जो राइट कॉम्बिनेशन मिलता है वो है first and fourth, the caretaker जो अर्ली प्ले है, ठीक है, और दूसरा है द रूम। तो ये दोनों प्ले अर्ली प्ले में माने जाते हैं। अगर इसमें बर्थडे पार्टी होता तो ऑफ कोर्स उसको हम ला सकते थे, लेकिन इसमें अर्ली प्ले में दो ही प्ले हमें दिखते हैं कॉम्बिनेशन में, 1957 और 1960 का। और इनमें से मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि केयर टेकर और रूम और बर्थडे पार्टी, इन तीनों की कम से कम समरी जरूर देख लें। तो ये थे हमारे 11 क्वेश्चन जिसमें हमने बहुत जो है बारीकी से उसको पूरा एक्सप्लोर करने की कोशिश की। और आप सब लोगों से मेरा ये निवेदन है कि आप जैसे आप रिस्पॉन्स दे रहे हैं उसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। और हम लोग 3000 से ऊपर सब्सक्राइबर भी क्रॉस कर चुके हैं आप सभी लोगों की मदद के जरिए। आप इसे खूब सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और जो लोग भी ऑनलाइन ऑफलाइन क्लास में जुड़ना चाहते हैं, नेट या किसी तरीके भी प्रिपरेशन, Lecturer LT या सेट, वो लोग रजिस्टर करा सकते हैं इस मोबाइल नंबर पे। और उसके अलावा हमारी एक खास जो पीडीएफ कोर्स है उस पैकेज को अगर आप लेना चाहें तो उसके लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं, जो बहुत अच्छी कीमतों में बेस्ट क्वेश्चंस हैं, जो कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं है, रिसर्च क्वेश्चन है। और साथ में हम लोग एलटी का भी, यूपी जो LT है TGT उसका कोर्स भी अपने ऐप में स्टोर में लॉन्च कर चुके हैं, वो भी आप खरीद सकते हैं ऑनलाइन। अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए होगी तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपना जो है बेशकीमती टाइम मुझे दिया और हम ये सब साथ कर पाए। और मैं आगे भी ऐसे ही क्वेश्चन जारी रखूंगा। और इसके अलावा इन क्वेश्चंस के अलावा अब ग्रामर की जो है MCQs और उस पर भी डिस्कशन जो है कि आपके पास वीडियो आएगी। थैंक यू, आपसे फिर से मुलाकात होती है। Thanks a lot.